हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभय कुमार। मैं एक बार फिर हाजिर हूं आपके साथ एक नए टॉपिक के साथ। अभी तक जिन्होंने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आ जाए। मैं आपसे हमेशा बोलता हूं कि मेरे जो भी वीडियो बनते हैं आप उस पर कमेंट करें कि आपको किस तरह का वीडियो पसंद है, कैसा वीडियो आपके पास बना के लाऊं। तो पिछला जो वीडियो मैंने बनाया था उसमें एक पंकज मिश्रा जी थे, उनका कमेंट आया कि सर इंटरव्यू के लिए इंग्लिश कितना इम्पोर्टेंट है, कितना इंग्लिश हमको आना चाहिए। तो इस बार का टॉपिक मेरा इंग्लिश कम्युनिकेशन पे है। इससे पहले मैं एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, जिसको भी अगर फायर एंड सेफ्टी का क्लास करना है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने कॉन्टैक्ट नंबर दे दिया है, प्लीज़ आप उससे कॉन्टैक्ट करें ताकि मैं आपको गाइड कर पाऊँ कि आपको कहाँ एडमिशन लेना चाहिए, कैसे एडमिशन लेना चाहिए ताकि आपका करियर अच्छा हो। चलिए समय ना गंवाते हुए हम अपने टॉपिक पे आते हैं। इंटरव्यू जब भी देने जाते हैं तो क्वेश्चन आता है कि सर हमको इंग्लिश का कितना जानकारी होना चाहिए। तो मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि इंटरव्यूअर जो होता है, जो भी आप इंटरव्यू के लिए जाते हो, ठीक है, तो आपको इंटरव्यूअर सबसे पहले क्या करता है, आपका जानकारी, आपका नॉलेज जानना चाहता है वो, ठीक है, कि आपके पास कितना नॉलेज है, कितना आप जानकारी रखते हो। तो उसके लिए आपको कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन आपका होना जरूरी है। तो कम्युनिकेशन किस तरह से होता है, ठीक है, तो इंग्लिश एक भाषा है, इंग्लिश एक भाषा है जिससे अपनी बातों को आप उसको रिप्रेजेंट कर पाते हो। अगर आपको इंग्लिश नहीं आता है, कोई मैटर नहीं, आप इंग्लिश नहीं आता है तो आप जिस लैंग्वेज में, जिस भाषा में आप कंफर्टेबल हो उस भाषा में अपनी बातों को उन इंटरव्यूअर को बता सकते हो। न कि आप इंग्लिश ना इंग्लिश को आप ट्राई करें, आप अपनी बातों को उनके पास रख ही ना पाओ, ठीक है। तो इसके लिए आपको जब भी इंटरव्यू देने जाओ तो जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो, चाहे हिंदी में कंफर्टेबल हो, चाहे इंग्लिश में कंफर्टेबल हो, आपको उसमें उनको बताना है, ठीक है। क्योंकि भाषा तीन तरह के, तीन, तीन तरह से आप अपने मैसेज को, अपने मैसेज को दे सकते हो। एक है रिटर्न, एक है स्पीकिंग और तीसरा है फिजिकल, ठीक है। ये तीन मीडियम होता है अपनी बातों को उनके पास रखने के लिए, ठीक है। तो आपको स्पीकिंग में इंग्लिश नहीं आता है, इंग्लिश नहीं आता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, उसको आप ट्राई करो सीखने के लिए। लेकिन जब इंटरव्यू की बातें आए तो इंटरव्यू में आपका नॉलेज आना जाता है कि आपके पास कितना जानकारी है। तो उस जानकारी को आप रिप्रेजेंट करने के लिए आप कोई भी लैंग्वेज यूज कर सकते हो जो आप कन्वीनियंट हो, जो इंटरव्यूअर समझ सके।
चाहे हिंदी हो या इंग्लिश हो, ठीक है, तो आप उसको उस भाषा में आप दे सकते हो। हाँ, लेकिन अगर आपको कहीं मेल करना है तो आप जानते हैं कि मेल करने के लिए इंग्लिश लैंग्वेज ही ज़रूरी है, तो आप इंग्लिश लैंग्वेज जितना ज़्यादा से ज़्यादा सीख सकें कम्युनिकेट करने के लिए, आपके फ्यूचर के लिए अच्छा होगा। दूसरा एक क्वेश्चन आता है कि हमेशा लोग बोलते हैं सर इंग्लिश स्पोकन सीखना है, इंग्लिश स्पोकन सीखना है, हमको इंग्लिश में बात करने सीखनी है। तो उसमें दिक्कत कहाँ आता है कि हम लोग जब भी कोई बात करने जाते हैं तो हमारे अंदर ये डर रहता है कि जो मैं बोलूँगा वो गलत बोलूँगा, जो बोलूँगा वो गलत बोलूँगा। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ कि हमारे सबके घर में एक बच्चा होता है छो-, छोटा सा, वो तीन साल या चार साल के एज में हिंदी परफेक्टली बोलना चालू कर देता है, हिंदी परफेक्टली बोलना चालू कर देता है। उस समय वो कोई ग्रामर की बातें सीख के नहीं आता, कहीं ग्रामर का उसको पता ही नहीं रहता है कि ग्रामर क्या होता है, ठीक है। आप लेकिन हम लोग क्या करते हैं, जब इंग्लिश स्पीकिंग करने जाते हैं, बोलने जाते हैं, तो उस समय हम सबसे ज़्यादा फोकस करते हैं ग्रामर पे कि कहीं ग्रामेटिकली हमारा रॉन्ग ना हो जाए, कहीं ग्रामर के अनुसार हम गलती तो नहीं कर रहे हैं। इसी चक्कर में हमारा इंग्लिश कम्युनिकेशन इंप्रूव नहीं हो पाता है। एटलीस्ट आप ट्राई तो करें बोलने के लिए, जो मन में हिचक है उसको तो ख़त्म करें। जब तक हम स्टार्ट नहीं करेंगे, जब तक आप बोलना है, सबसे बड़ा बात आप ये सोचो कि मैं जो बोल रहा हूं वो परफेक्ट बोल रहा हूं। खुद को जब तक आप करेक्ट नहीं करोगे, खुद का रियलाइजेशन जब तक नहीं होगा, तब तक आपको दुनिया की कोई ताकत सिखा नहीं सकते। एक प्रॉब्लम है जो हमेशा किसी ना किसी मोटिवेशनल स्पीकर के द्वारा आप सुने, सुने होंगे, दुनिया का सबसे बड़ा रोग मेरे बारे में क्या कहेंगे लोग। अगर आप इस चीज़ को नहीं सोचोगे कि मुझे अपना इंप्रूव करना है, कौन क्या कहेगा नहीं कहेगा उससे कोई मतलब नहीं है। आप अच्छा करोगे तब भी लोग बोलेंगे, गलत करोगे तब भी बोलेंगे। तो खुद से अच्छा आप इंप्रूव करो, खुद को इंप्रूव करो कि कैसे हमें कम्युनिकेशन स्किल करना है। तो आप ट्राई करो, जो भी आपको बोलना है ना, ट्राई करो इंग्लिश में बोलने के लिए, ठीक है। मैक्सिमम आप एक ग्रुप बना लो दो चार पांच लोगों का, उसके साथ आप हमेशा ट्राई करो कम्युनिकेशन, जो भी आप बात करो इंग्लिश में बात करो। उससे क्या होगा, एक सर्टेन टाइम के बाद, एक सर्टेन टाइम के बाद आपको खुद को अंदर से कॉन्फिडेंस आएगा कि हम अब बोल सकते हैं। तो वो कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना जरूरी है, वो कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना आपको जरूरी है। वो बिल्डअप करोगे तभी आपको कम्युनिकेशन स्किल आपका इंप्रूव हो पाएगा। तो इंप्रूवमेंट में एक इंग्लिश में स्टेंजा है कि practice make perfect, practice make perfect. अगर आप अभ्यास करोगे तभी होगा। हिंदी में हमारे पूर्वज कह के गए हैं, करत करत अभ्यास कर जनमत हो सुजान। जितना आप प्रयास करोगे, जितना आप उसको प्रैक्टिस करोगे, आपका कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव होगा। तो जो भी लोग अगर मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आप ये पहले माइंड सेट से हटा दें कि Interview में इंग्लिश ही जरूरी है। Interview में इंग्लिश ही जरूरी है, ये, ये नहीं है। इंग्लिश में Interview जरूरी है, लेकिन इंग्लिश ही जरूरी है ये कहीं नहीं है। अगर आपको इंडिया का सबसे ज़्यादा टफ एग्जाम, सबसे ज़्यादा टफ Interview माना जाता है आईएएस आईपीएस का, उसमें भी हिंदी में Interview दिया जाता है। तो आप हिंदी में Interview दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन आपको इंग्लिश सीखना ज़रूरी है क्योंकि कई लेवल पे आपको अलग-अलग कम्युनिकेशन करने पड़ते हैं। तो आप कभी मेल कम्युनिकेशन कर रहे हो, आप राइटिंग में कम्युनिकेशन कर रहे हो, तो उस समय हिंदी में नहीं चलता है, तो आपके लिए उसको इंग्लिश सीखना ज़रूरी है। Thank you very much. अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you very much.